Hello students, good morning. आज का हमारा टॉपिक है Introduction to Quantum Mechanics. तो हम यहाँ पर Quantum Mechanics बेसिकली ओरिजिन कैसे हुआ उसकी तरफ अप्रोच करेंगे और इसकी शुरुआत हुई थी लगभग 1667। जी हाँ, ये वही एरा है जबकि न्यूटन साहब ने अपनी नई नई रिसर्च शुरू की थी और उस समय न्यूटन कोई बहुत बड़े साइंटिस्ट नहीं थे, लेकिन फिर भी वो अपना थोड़ा थोड़ा योगदान जो है वो साइंस को दे रहे थे, है ना। तो उन्होंने सबसे पहला एक सिद्धांत दिया था कि corpuscular theory of light, corpuscular theory of light, Hindi में इसे कहते हैं प्रकाश का कणिका सिद्धांत। मतलब सबसे पहले न्यूटन ने ही ये कहा था कि जो प्रकाश है वो कणों से मिलके बना है। हालांकि उसके बाद उन्होंने उस पर कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया कि वो कण किस चीज़ के हैं, कैसे हैं, लेकिन उन्होंने इतना बताया कि जो प्रकाश है वो कण बने, कण के बने हुए हैं और उसे उन्होंने कहा प्रकाश का कणिका सिद्धांत। इंग्लिश में उसे कहते हैं कार्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट। लेकिन ये बात है 1667 की, उस समय वो इतने बड़े साइंटिस्ट नहीं थे। उस समय एक दूसरे साइंटिस्ट थे Huygen's, जो कि उस समय न्यूटन से इनसे काफ़ी बड़े साइंटिस्ट माने जाते थे और इन्होंने वेव के थ्योरी को मैथमेटिकली एक्सप्लेन किया था, जिसे आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, जिसे हमने समझा भी है। Huygen's के थ्योरी Reflection की, Huygen's की थ्योरी Refraction, मतलब यहाँ पर ये परावर्तन है, ये अपवर्तन है, Polarization, इसे हम बोलते हैं ध्रुवण, है ना। तो ये चीज़ें आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ी हैं in the topic of light या फिर ऑप्टिक्स। तो ये इन्होंने बड़े साइंटिस्ट थे तो इनकी बात को ज़्यादा माना गया। दूसरी तरफ न्यूटन की बात को कुछ और एक्सपेरिमेंट ने भी पूरी तरीके से नकार दिया। उसमें एक बड़ा जो एक्सपेरिमेंट था वो था Young Double Slit Experiment, है ना। ये भी आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है। Young Double Slit Experiment में ये दिखाया गया था कि जो लाइट है उसमें Interference हो रहा है। Interference मतलब व्यतिकरण, और Interference किसका नेचर है? ये वेव का एक नेचर है। तो यहाँ पर फिर से ये थ्योरी कैंसिल हो गई कि ये लाइट है, क्योंकि यंग के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट ने क्या कहा कि ये वेव है, क्योंकि इसने Interference को शो कर दिया था। और Interference के बारे में हम पहले से ही रिसर्च कर रहे थे, क्योंकि हमारे पास साउंड वेव थी, इसकी रिसर्च चल रही थी। तो साउंड वेव क्योंकि वेव है उसमें Interference होता था, इसलिए लाइट में अगर Interference हो रहा है तो फिर लाइट भी क्या है, एक तरीके की वेव है। कुछ दिनों के बाद एक और साइंटिस्ट आए, Fraunhoffer, एक नाम और है मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, वो है Fresnel. इन दोनों ने अपने अपने तरीके से डिफ्रैक्शन फेनोमिना को शो किया, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, हिंदी में इसे बोलते हैं विवर्तन। तो डिफ्रैक्शन भी प्रूफ हो गया, मतलब लाइट जो है वो डिफ्रैक्ट कर रही है, इसका मतलब फिर से इस चीज़ को एविडेंस मिल गया कि लाइट क्या है, एक वेव है। तो अब फिर से एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस मिल गया। मतलब ये सारे एविडेंस हमें क्या बता रहे हैं कि लाइट क्या है, एक वेव है, है ना।
अब उसके बाद ये जब सारी चीज़ें हो गई, ये 1600 से लेके ये 1880 तक के आसपास की बात है, मतलब साढ़े तीन सौ साल तक न्यूटन की बात को नकारा गया और उन्हें नहीं माना गया और ये कहा गया कि ये लाइट जो है वो एक वेव है। लेकिन अब आता है 1887 और 1887 में जब हमारी जो कैपेबिलिटी है, है ना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी थी, वो मिनिएचर की तरफ बढ़ी, मतलब माइक्रोस्कोपिक लेवल पे। अब हम बात करते हैं Macroscopic और Microscopic. Macroscopic वो ऑब्जेक्ट होते हैं जिसमें हम अपने ह्यूमन बॉडी के थ्रू जान सकते हैं, उसे देख सकते हैं, उसे टच कर सकते हैं, उसके वज़न को महसूस कर सकते हैं, उसके कलर देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें Macroscopic में आती हैं। और Microscopic में बहुत ही छोटे जो पार्टिकल हैं, जिसमें हम एग्जाम्पल लेते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, Photon, ये सारे जो ऑब्जेक्ट हैं, सॉरी पार्टिकल कहना चाहिए, ये सारे जो पार्टिकल हैं इसे हम ना छू सकते हैं ना टच कर सकते हैं, इन्हें केवल एक्सपेरिमेंटल प्रोसीजर के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये हैं और इनका क्या नेचर है, इनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सब एक्सपेरिमेंट से पता लगती हैं। तो 1887 के आसपास हर्ट्स ने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसका नाम था Photo Electric Effect. ये photo electric effect wave nature के आधार पर एक्सप्लेन नहीं हो पाया, ये इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक था। कौन सा? इसका ड्रॉबैक, मतलब ये जो जो मैकेनिक्स थी जो न्यूटन ने और Huygen's ने, यंग ने, Fraunhoffer ने जो दी, इसे हमने क्या कहा? Classical mechanics. तो Classical Mechanics के आधार पर Photo Electric Effect डिफाइन नहीं हो पाया। Photo Electric Effect को डिफाइन किया क्वांटम थ्योरी के आधार पर, और डिफाइन किसने किया? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। क्योंकि Photo Electric Effect में आपने जब पढ़ा होगा तो ये देखा होगा कि Photo Electric Effect में कोई भी एनर्जी है ना, minimum amount of energy needed होती है किसी भी इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट आउट करने के लिए। उस मिनिमम अमाउंट ऑफ फ्रीक्वेंसी को हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। अगर उससे कम फ्रीक्वेंसी है तो हम कितने भी Photon उस पर फॉल करा दें, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट आउट नहीं होता है। इलेक्ट्रॉन केवल और केवल तब निकलेगा जबकि इलेक्ट्रॉन की थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन हम उस इलेक्ट्रॉन पर गिराएँ। तो यहाँ से इस चीज़ को ये सपोर्ट मिला कि जो लाइट है वो वेव नहीं हो सकती, वरना हम कई सारे Photon गिराते रहें और कई सारे Photon मिलकर एक इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कर देते, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था। तो Photo Electric Effect जो फेनोमेना थी ये एक्सप्लेन नहीं हो पाई। ठीक इसके तुरंत बाद कुछ दिनों के बाद Compton Effect नाम का एक एक्सपेरिमेंट हो गया, मिस्टर कॉम्पटन ने किया। Compton Effect भी एक्सप्लेन नहीं हो पाया हमारी क्लासिकल थ्योरी से। क्लासिकल थ्योरी मतलब जो कि ये कहता है कि लाइट क्या है, वेव है।
तो <clears throat> ये भी एक्सप्लेन नहीं हुआ। उसके बाद एक और एक्सपेरिमेंट हो गया, किरचॉफ्स ने इसने नाम दिया था Black Body Radiation. किरचॉफ ने ये एक्सपेरिमेंट किया 1880। ये जो एरा थी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरा थी और इसमें कई सारी डिस्कवरीज ऐसी हुई जो कि Classical Mechanics के आधार पर, मतलब वेव थ्योरी के आधार पर ये एक्सप्लेन नहीं हुए, ये एक्सपेरिमेंट वो एक्सपेरिमेंट है। तो हमें ये लगने लगा कि अब ये साधारण मैकेनिक्स जो कि न्यूटन, Huygen's और इन लोगों ने जो बनाई थी उसके आधार पर ये एक्सप्लेन नहीं हो रहे हैं, इसके लिए हमें कोई नई मैकेनिक्स चाहिए। तो उस समय आए हमारे हीरो Max Plank. ओके, तो Max Plank ने क्या कहा कि इस Black Body Radiation को डिफाइन किया ये मानते हुए कि ये जो लाइट है वो एनर्जी के छोटे-छोटे बंडल्स हैं। देखो इन्होंने सबसे पहले फिर कहा, न्यूटन ने केवल पार्टिकल कहा था कि ये पार्टिकल है, लेकिन किस चीज़ के ये नहीं बताया। लेकिन Max Plank ने यहाँ पर कहा कि ये जो एनर्जी के छोटे-छोटे बंडल हैं, किसके? एनर्जी के, या फिर पैकेट्स हैं छोटे-छोटे। और Max Plank ने उन पैकेट्स को नाम दिया Quanta, है ना। तो Quanta उसका नाम दिया और उसकी एनर्जी को डिफाइन किया। उस एनर्जी को कहा E equals to H nu, where H is a Planck constant and nu is the frequency, है ना। तो Black Body Radiation को इस सिद्धांत के आधार पर डिफाइन किया गया और Black Body Radiation का जो ग्राफ था वो पूरी तरीके से Max Plank ने एक्सप्लेन कर दिया। तो जब इसकी एक्सप्लेनेशन हो गई, इसी की हेल्प लेके आइंस्टीन ने Photo Electric Effect को एक्सप्लेन किया और कहा जो इन्होंने Quanta कहा था अल्बर्ट आइंस्टाइन उसे Photon के नाम से <clears throat> define किया। अब इन दो तीन एक्सपेरिमेंट्स जो कि ऐसे हो गए, इसके आधार पर ये कहा जाने लगा कि जो लाइट है वो फिर से अब प्रॉब्लम आ गई कि पार्टिकल लें कि वेव लें। मतलब ये जो लड़ाई थी विचारों की या साइंस एक्सपेरिमेंट की, ये साढ़े तीन सौ साल तक चली। कुछ लोग कह रहे थे ये वेव है, कुछ लोग कह रहे थे ये पार्टिकल है। तो इस तरीके से ये बड़ा लंबा डिस्कशन चला और अब फिर से वही स्थिति आ गई कि वही लाइट जो वेव के भी एक्सपेरिमेंट को शो कर रहा है वो यहाँ पार्टिकल के भी एक्सपेरिमेंट को शो कर रहा है। तो आखिर लिया क्या जाए, वेव लाइट को वेव माना जाए कि पार्टिकल माना जाए? तो इसमें भला हो हमारे एक साइंटिस्ट का जिनका नाम है de-Broglie. de-Broglie ने कहा कि भैया टेंशन वाली कोई बात नहीं है, लाइट का जैसा एक्सपेरिमेंट करोगे वैसा रिजल्ट मिलेगा, पार्टिकल वाले एक्सपेरिमेंट करोगे पार्टिकल मिलेगा, लाइट वा, वेव वाले एक्सपेरिमेंट करोगे तो वेव मिलेगा। और इन्होंने साथ ही साथ एक डेरिवेशन दिया, उन्होंने कहा कि every moving particle has a wave associated with it. कोई भी पार्टिकल जो मूव कर रहा है उसके साथ एक वेव एसोसिएटेड है, हालांकि वो बड़ी चीज़ों में दिखाई नहीं देती है क्योंकि वेवलेंथ बहुत ही कम होती है comparison with the size of the पार्टिकल। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने एक क्रिकेट को बॉल लिया या फुटबॉल को लिया, उसे जब आप फेंकेंगे तो उसमें भी एक वेव है, लेकिन वो वेव बहुत ही कम है, इसलिए हम उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर आपने इलेक्ट्रॉन को फेंका तो इलेक्ट्रॉन के साइज़ में जो वेवलेंथ का साइज़ है वो इतना ज़्यादा होता है कि वहाँ पर जाके वेवलेंथ शो होने लगती है। और ये साबित हुआ किस एक्सपेरिमेंट में, डेविसन और गर्मर एक्सपेरिमेंट, वो भी हमारे सिलेबस में है, उसे भी पढ़ेंगे। तो डेविसन और गर्मर एक्सपेरिमेंट में ये देखा, डेविसन गर्मर एक्सपेरिमेंट में ये प्रूफ किया गया और एक्सपेरिमेंटली भी वेरीफाई किया गया कि जो इलेक्ट्रॉन्स थे, इलेक्ट्रॉन की जो बीम थी उनमें वेवलेंथ थी, और वेवलेंथ को फाइंड आउट किया ब्रैग्स डिफ्रैक्शन लॉ से। तो दोनों ही के रिजल्ट सेम मिले, वो हम अपने सिलेबस में पढ़ेंगे आगे की जब हम सिलेबस को आगे करेंगे। तो इलेक्ट्रॉन ने वेव के नेचर को शो कर दिया, यहाँ पर Photon ने पार्टिकल के नेचर को शो कर दिया। तो इनकी बात सही हो गई कि मतलब इलेक्ट्रॉन या फिर Photon जो भी है पार्टिकल Wave Nature शो करेगा और जो वेव है वो Particle Nature शो करेगी। तो हमारा ये जो रहस्य था कि लाइट जो है वो पार्टिकल है या फिर वेव है, क्या है, तो इस पे हम एकदम से कंफर्मली नहीं कह सकते क्या है। हालांकि अगर Macroscopic लेवल पे देखा जाए तो लाइट जो है वो पार्टिकल है और उन पार्टिकल्स को हम Quanta कहते हैं और उस Quanta की एनर्जी को डिफाइन किया गया एच न्यू से। तो इसी चीज़ की जो स्टडी करेंगे हम, इस Quanta की जो स्टडी कर रहे हैं कि ये कैसे इसका नेचर है, क्या एक्सपेरिमेंट होते हैं, कैसे बिहेव करता है, इसी को हम किस में पढ़ते हैं। इसके लिए एक अलग साइंस मतलब ब्रांच हमें नाम देना पड़ा और उसका नाम रखा Quantum Mechanics, जो कि कहाँ से लिया, Quanta से लिया गया और उसे हमने कह दिया Quantum Mechanics. तो ये हमारी Quantum Mechanics है। अच्छा, <clears throat> तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो Wave Nature है, क्लासिकल थ्योरी ने लाइट को क्या कहा, Wave Nature, और क्वांटम थ्योरी ने लाइट को क्या कहा, Particle Nature. तो ये दोनों ही नेचर को फॉलो करती है, आपके ऊपर है आप कौन से एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं। माइक्रो मैक्रो लेवल पे कर रहे हैं तो वेव है, माइक्रो लेवल पे कर रहे हैं तो ये पार्टिकल है। अब मैं थोड़ा सा अध्यात्म की तरफ भी रहता हूँ, तो मैं यहाँ से थोड़ी सी अध्यात्म की बातें भी बताऊँगा। इसमें हमारे एक विचारक हुए हीगल, है ना। तो हीगल ने कहा अगर एनर्जी को, ऊर्जा को घनीभूत कर दिया जाए तो वो पदार्थ बन जाएगी। If we condense the energy it will convert into the mass, है ना। ठीक इसका उल्टा अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा और कहा कि जो द्रव्यमान है वो ऊर्जा में बदल सकता है, means mass can be converted into energy. और आइंस्टीन ने उसे मैथमेटिकल इक्वेशन से डिफाइन किया और वो फेमस इक्वेशन सब लोग जानते हैं, E equals to M C square. तो ये आइंस्टीन ने ये इक्वेशन दी थी, ये कहा कि mass can be converted into energy. लेकिन इससे पहले हीगल ने फिलोसफिकल वे में बता दिया था कि if energy is condensed it will convert into mass. ठीक ऐसे ही एक विचार गौतम बुद्धा के ग्रंथों से भी मिलता है। गौतम बुद्धा ने भी ये बताया था कि यह संसार तरंगों से बना हुआ है। हालांकि उन्होंने तरंगों को बहुत ज़्यादा डिफाइन नहीं किया, हो सकता है उन्हें लगा हो कि इस समय का जो सोसाइटी है या साइंस है वो इस चीज़ को समझने में अवेलेबल नहीं है, लेकिन उन्होंने भी ये कहा था कि यह संसार जो है वो तरंगों से बना हुआ है, मतलब मैटर भी या कोई भी चीज़ है वो तरंगों से बनी हुई है। अब इसके बाद अगर देखा जाए तो अलग-अलग धर्म जो हैं, जैसे ये एक धार्मिक वीडियो नहीं है, केवल साइंस वीडियो है, है ना, b.tech का सिलेबस हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पर। लेकिन अब जब कोई भी चीज़ हम लोग पढ़ते हैं और हमें पहले से पढ़ी होती है तो हम रिलेट करते हैं। तो यहाँ पर एक मैं चीज़ रिलेट करना चाहूँगा। हिंदू धर्म में जो अल्ट्रा गॉड कहा गया है, जो सबसे ऊपर, जैसे ब्रह्मा विष्णु महेश है, उसके ऊपर जो कहा गया है वो एक ज्योतिर्लिंग कहा गया है, मतलब प्रकाश है, कोई एक प्रकाश है जिसे हमने सुपर माना है, जो तीन तीनों लोगों से ऊपर है, सबसे ऊपर है। मतलब वहाँ भी क्या है, लाइट को कंसीडर किया गया, ज्योतिर्लिंग कहा गया। अगर मुस्लिम धर्म में जाएँ तो इसमें भी इन्होंने लाइट को कंसीडर किया है और इन्होंने अपनी टर्मिनोलॉजी में उसे नूर कहा है, उस प्रकाश को इन्होंने नूर कहा है, मतलब वहाँ भी कहीं ना कहीं प्रकाश को कंसीडर किया गया है। उसके बाद अगर सिख में देखा जाए तो वहाँ भी आपने सुना होगा प्रकाश पर्व मनाते हैं, मतलब प्रकाश उनके लिए एक बेहद ही इम्पोर्टेंट क्या नाम कह सकते हैं, भावनात्मक चीज़ है, तो वो भी लेते हैं। क्राइस्ट के केस में अगर देखा जाए, क्रिश्चियंस में, बाइबल में, तो उसमें भी एग्जाम्पल दिया गया है कि जीसस क्राइस्ट जो थे वो उनको भी कोई एक पॉइंट है ना, उन्होंने लाइट के पॉइंट की बात की है कि एक प्रकाश का बिंदु है जो उन्हें रास्ता दिखाता था और वो उस रास्ते को फॉलो करते थे और उन्हें उनका सही पाथ मिल जाता था। तो इस तरीके से देखा जाए तो ये जो साइंस है इसमें साइंटिस्ट भी बहस करते रहे हैं, अलग-अलग धर्मों के लोग भी बहस करते रहे हैं, लेकिन आज तक ये रहस्य बना हुआ है, कोई भी एकदम क्लियरली नहीं कह सकता कि वो रहस्य में प्रकाश क्या है, है ना। तो लाइट हम सभी के घरों में है। मैं इस लाइट की मदद से पढ़ता हूँ, सभी पढ़ते हैं, वीडियो भी बना रहा हूँ। लेकिन ये लाइट है क्या वास्तव में, अभी हमें समझने में शायद कुछ साल और लगेंगे, लेकिन ये लाइट हमारे जीवन को प्रकाशमय करती है और आगे भी करती रहेगी। धन्यवाद।